नमस्ते दोस्तों, एम्यस किच्छन रेसिपी में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे पारले बिस्किट से प्यारी पैरे मिटाई इसके लिए हमें चाहिए दो पॉकिट पारले बिस्किट हमें इन पॉकिट को फोड़ कर बिस्किट को भार निकाल लेना है ये मिटाई खाने में बहुत सौधिश्ट लगती है इसके लिए हमें चाहिए एक मिक्सर जार उस मिक्सर जार में हमें पारले बिस्किट के छोटे छोटे तुकड़े करना है हमें इसके बड़े तुकड़े नहीं रखना चेले अब देखते इसके बारिक पड़र तयार हो चुकी है या नहीं देखिए इस तरीके से हमें बारिक वाले सूजी के तरवई से पीसना है देखिए ये तयार हो चुकी है अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे अब हम बढ़ते हैं अगले प्रोसेस के और अब हम इसमें डालेंगे एक चमज मिल्क पाउडर, उसके बाद हमें इसमें डालना है दो चमज बारिक चिनी पाउडर ये विठाई बनाने में बहुत ही आसान है, तो चले अब बढ़ते हम अगले प्रोसेस के ओर अब हम इसमें डालेंगे दो चमज चोकलर सिरप, हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है, हमें इसे आटे की तरह ही गुणना है, लेकिन हमें इसे ज़्यादा सक नहीं गुणना इस तरिके से हमें इससे गुन लेना है अब हम इसमें 2-3 चमच दूद डालेंगे दूद से हमारी मीटाई खाने में अच्छे लगेगी और हमारा आटा ही सफ्ट बनेगा देखे अब हमारा आटा गुन चुका है अब हम इसमें से थोड़ा सा लोया निकालेंगे कर लेना है ताकि ये रेड कलर हमारे लोई में अच्छे से मिक्स हो जाए ये अब रेड कलर में अच्छे से मिक्स हो चुकी है ये मिटाई खाने में जितनी टिस्टी है बनाने में भी उतने सस्ती है अब हम इसमें से एक छोटा सा लोया निकालेंगे हातों के उपर हमें इसे दबा लेना है इसके हमें एक छोटी सी रोटी बना लेनी है अब हम रेड़ वाले आटे में से थोड़ा सा छोटा लोया निकालेंगे हमने जो रोटी बनाई थी उसमें हमें छोटे वाले लोये को रखना है और उसे हाथों के उपर अच्छे से गोल गोल करना है देखे बिल्क पारिक नारिल की पाउडर बनाई है उसमें हम इनको डालेंगे और इसे हमके से हमें नारिल की पाउडर लगानी है देखे इस तरह किसे हमें नारिल पाउडर लगानी है इसे हमें ज्यादा ही नहीं लगानी हमारे पारले बिस्किट की प्यारी प्यारी मिठाई बनकर तयार हो खुकी है अगर चानल पर हो तो झाल को सब्क्राइब कीजें और बेल आइकोन दबाने के Лिए ना बूलिये देसे भी कैसी लग कमेट में जरूर बताईए हमारे चानल पर आने के लिए carrying धन्यवाद एसे हमारे चानल पर आते रहे और मजहितर ऊंथे रहे